नमस्कार शिक्षक साथियों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel ISHANK EDUCATION में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नियोजित शिक्षकों के लिए जो सक्षमता परीक्षा होने वाली है उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यानी कि BSEB पटना के द्वारा आज जारी कर दिया गया है। तो इस नोटिफिकेशन में जो पिछला जो डेमो नोटिफिकेशन था सेम उसी तरीके रखा रखा गया है। जो सबसे मेन बात है, जिस बात को लेकर के हम यहाँ पर आए हुए हैं, वो सबसे अंतिम में आप जाएंगे इस नोटिफिकेशन के सबसे अंतिम वाले में, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि लिखा हुआ है कि ऑनलाइन आवेदन के क्रम में वांछित विवरण को सही सही भरा जाएगा। किसी भी स्तर पर त्रुटिपूर्ण विवरण अंकित करने के लिए अभ्यर्थी स्वयं दोषी होंगे तथा उनका अभ्यर्थित्व किसी भी स्तर पर समाप्त किया जा सकता है। उसके बाद आगे दिया हुआ है कि अंतिम रूप से आवेदन जमा करने के उपरांत इस सक्षमता परीक्षा से संबंधित किसी प्रकार की त्रुटि में सुधार हेतु दावा मान्य नहीं होगा, अतः अपना आवेदन पत्र सावधानी पूर्वक भरेंगे। उसके बाद आगे है कि अपूर्ण, त्रुटिपूर्ण एवं निर्धारित प्रक्रिया के तहत परीक्षा शुल्क की राशि नहीं जमा होने की स्थिति में परीक्षा आवेदन पत्र को अस्वीकृत कर दिया जाएगा, जिसकी जवाबदेही संबंधित अभ्यर्थी की होगी। आगे आप देखेंगे कि इसमें कहा गया है कि आवेदक, आवेदकों की सुविधा के लिए परीक्षा आवेदन पत्र का प्रपत्र समिति के पोर्टल पर अपलोड किया गया है। यानी कि जिस जो जो कॉलम आपको ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए रहेगा उसी तरीका, तरीके का फॉर्म भी एक अपलोड किया गया है समिति के वेबसाइट पे। उसको, उसके बारे में कहा गया है कि प्रथमतः आवेदन प्रपत्र डाउनलोड कर ले तथा उसमें वांछित विवरणों को पहले भली भांति कलम से भर ले तथा उसके उपरांत इन विवरणों, विवरणों को पोर्टल पर ऑनलाइन प्रविष्ट करें। यह कार्य मात्र आवेदन के पोर्टल पर विवरणों की ऑनलाइन शुद्ध शुद्ध प्रविष्टि के उद्देश्य से किया जाना है। अतः एवं डाउनलोड किए गए आवेदन पत्र को भौतिक रूप से न तो समिति कार्यालय में भेजा जाने की आवश्यकता है और न ही इसे स्वीकार किया जाएगा। और उसके बाद आगे ये भी कहा जाए गया है कि अगर आप साइबर कैफ़े में अगर फॉर्म भरवाते हैं तो आप उस, उस स्क्रीन पर विवरण को देखते रहे कि क्या-क्या भरा जा रहा है। अगर कोई अगर गलती भरा जा रहा है तो उसको आप वहीं पे सही करवा लें। तो आइए हम इस फॉर्म को देखते हैं कि उस फॉर्म में क्या-क्या दिया हुआ है।
यहाँ पर आप नीचे जाएंगे तो उसी फॉर्म के साथ अटैच किया हुआ है। ये जो फॉर्मेट है यही की फॉर्मेट है, आपको पीडीएफ है में मिल जाएगा। आप इसको प्रिंट करवा लेंगे और उसको भर लेंगे। सबसे पहले बात करें तो इसमें पहला जो दिया हुआ है कि name of current posted district, यानी कि अभी आप जिस ज़िले में कार्यरत है उसका नाम यहाँ पर डालना है। उसके बाद आगे दो नंबर में दिया हुआ है कि टाइप ऑफ टीचर, यानी आप किस कैटेगरी के शिक्षक हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो वन टू फाइव के होंगे यहाँ पर टिक लगाएंगे, जो सिक्स टू एट में हुए होंगे यहाँ पर, नाइन टेंथ वाले यहाँ पर, इलेवन ट्वेल्व यहाँ पे। उसके बाद अगर फिजिकल टीचर है तो यहाँ पे, लाइब्रेरियन है तो यहाँ पे, लाइब्रेरियन नाइन टेन है तो यहाँ पे, और इलेवन ट्वेल्व है तो यहाँ पे। उसके बाद आगे देखेंगे कि टाइप ऑफ नियोजन यूनिट, यानी कि नियोजन इकाई आपका किस प्रकार का है, तो जिला परिषद वाले यहाँ पे, प्रखंड वाले यहाँ पे, पंचायत वाले यहाँ पे, नगर निगम वाले यहाँ पे, और नगर परिषद वाले और नगर पंचायत वाले यहाँ पे आप टिक लगा देंगे। उसके बाद आगे देखेंगे कि नेम ऑफ नियोजन यूनिट ऑफ करेंट पोस्टिंग, यानी कि अभी आप वर्तमान में जिस नियोजन इकाई में कार्यरत है उस नियोजन इकाई का नाम यहाँ पे आपको लिखना है। उसके बाद है school name of current posting, मतलब वर्तमान में आप अभी जिस स्कूल में कार्यरत है वो इस वाले ऑप्शन भाग में लिख देना है। उसके बाद कहा जा रहा है कि school DISE code of current posting, यानी कि अभी आप जिस स्कूल में हैं उसका यू डाइस कोड क्या है ये आप यहाँ पे भर देंगे। उसके बाद है नेम ऑफ नियोजन यूनिट ऑफ फर्स्ट पोस्टिंग, मतलब इससे पहले आप जिस नियोजन इकाई में पोस्टेड थे वो आप यहाँ पर भरेंगे। उसके बाद है school name of first posting, मतलब पिछले वाले, यानी पिछले वाले ने जो सबसे पहला स्कूल का पोस्टिंग था वो आप यहाँ पर भरेंगे। उसके बाद है school DISE of first posting, जो पहला वाला विद्यालय था उसका यू डाइस आप यहाँ पर भरेंगे। आगे आप देखेंगे कि नियोजन लेटर नंबर एंड डेट, मतलब आपको जो नियोजन पत्र प्राप्त हुआ था उसका नंबर क्या है वो आपको यहाँ पर भरना होगा। उसके बाद डेट है यहाँ पर आपको भरना पड़ेगा। आगे हम बात करेंगे कि टीचर का नाम पूछा जा रहा है इस वाले कॉलम में, तो इसमें अपना नाम भरेंगे शिक्षक। उसके बाद टीचर आईडी, टीचर आईडी जो आपको ई शिक्षा कोष पे यानी कि डीओ से सत्यापित होने के बाद जो आपका रियल टीचर आईडी है उसको आप नोट कर लेंगे और यहाँ पर लिखेंगे। वो आप कैसे निकालेंगे उसकी, उसके लिए एक अलग से वीडियो मैं बना दूंगा।
इसलिए आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आगे आप देखेंगे कि मदर नेम पूछा जा रहा है तो अपने माता का नाम यहाँ डालेंगे, पिता का नाम यहाँ डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ में डेट यहाँ पे, मंथ यहाँ पे और ईयर यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद सोशल कैटेगरी जो है आ, कौन सा है, तो यहाँ पर अगर जनरल वाले हैं तो यहाँ पे ई डब्ल्यू एस, यहाँ पे B C, E B C, S T, S, S C, सभी जो जिस कैटेगरी के हैं वहाँ पे आप टिक लगा देंगे। उसके बाद है जेंडर है तो मेल वाले यहाँ पे, फीमेल यहाँ पे, अगर कोई अन्य जेंडर के हैं यानी ट्रांसजेंडर है तो आप यहाँ पे टिक लगा सकते हैं। आगे बात करेंगे कि अगर कोई डिफ़िकल्टी एबल्ड वाले हैं, विकलांग, विकलांगता वाले, तो यहाँ पर येस का और नो का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर येस है तो आपको इधर कोई टिक लगाना है, अगर नो है तो फिर आपको नो लगाने के बाद बाकी छोड़ देना है। उसके बाद आधार नंबर आपको यहाँ पर भर देना है। आगे देखेंगे कि 20 नंबर जो कॉलम है वो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो आप यहाँ पर मैट्रिक का, यहाँ पे इंटर, यहाँ पे ग्रेजुएशन, यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन का आप डालेंगे। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि अगर जो वन टू फाइव वाले हैं तो ग्रेजुएशन यहाँ पर मैंडेटरी नहीं है और पोस्ट ग्रेजुएशन मैंडेटरी नहीं है, तो अगर वन टू फाइव में है आप तो यहाँ पर नहीं भी डालेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। उसके बाद मैट्रिक वाले अगर है तो यहाँ पर नेम ऑफ बोर्ड मांगा जा रहा है इस कॉलम में, तो यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद है स्कूल का नाम, roll code, roll number, passing year, जो, जो जिस ईयर में आप पास किए हैं वो पासिंग ईयर, इसके बाद फुल मार्क्स, इसके बाद कितना मार्क्स आपको प्राप्त हुआ है, डिवीज़न कौन सा है और उतना आपका परसेंटेज कितना होता है, उसी तरीके से इंटरमीडिएट में भर देंगे, ग्रेजुएशन में भर देंगे, उसके बाद पीजी में भर देंगे। आगे देखेंगे कि जो आप टीचर ट्रेनिंग किए हुए हैं, डीएलएड किए हुए हैं, तो किस बोर्ड से किए हुए हैं, स्कूल का क्या नाम था, roll code, roll number, year passing, full marks, कितना मार्क्स प्राप्त किए हैं, डिवीज़न, परसेंटेज आप डालेंगे। बीएड वाले यहाँ पर डालेंगे। हाँ, अगर अदर कोई कोर्स किए हुए हैं तो आप यहाँ पर डाल देंगे। आगे देखेंगे कि details of teacher eligibility test passed या अपीयर्ड बाय कैंडिडेट, तो अगर सीटेट है तो सीटेट यहाँ पर कि, कि name of year of test, मतलब किस नाम और किस साल में आप पास किए हुए हैं, तो या सीटेट वाले के लिए है रोल नंबर, सर्टिफिकेट नंबर कितना है, उसके बाद क्वालिफाइड है या नॉट क्वालिफाइड है तो यहाँ पर आप लिख देंगे। बी टेट वाले यहाँ देंगे, स्टेट वाले यहाँ देंगे। अगर अदर कोई सीटेट मतलब टीचर एलिजिबिलिटी टेट पास किए हुए हैं तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। आगे बात करेंगे वन टू फाइव के लिए तो वन टू फाइव वाले जो भी हैं केवल आपको यहाँ पे टिक लगाना है, आपको नीचे नहीं जाना है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे सिक्स टू एट वाले के लिए, यहाँ पर सिक्स टू एट वाले के लिए यहाँ पर इतना दिया हुआ है, तो सिक्स टू एट वाले में अगर हिंदी है तो यहाँ पर इंग्लिश, या यहाँ पे पर्शियन, यहाँ पे मैथ साइंस है तो यहाँ पे बंगला है, यहाँ पे संस्कृत, भोजपुरी, मैथिली, अरबी, उर्दू। उसके बाद सोशल साइंस वाले हैं तो इस वाले कॉलम में केवल और केवल टिक लगाएंगे। नाइन्थ एट्थ वाले के लिए भी आप अपने विषय के अनुसार यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद इलेवन ट्वेल्व वाले भी यहाँ पर आप देख सकते हैं और अपने विषय के अनुसार टिक लगा देंगे। आगे बात करेंगे तो अगर आप जो भी तीन ज़िलों में चॉइस डालना चाहते हैं तो जो फर्स्ट ज़िला होगा वो उसका नाम यहाँ पर, सेकंड ज़िला वाले के यहाँ पे, थर्ड ज़िला यहाँ पे आप डालेंगे। उसके बाद आगे देखेंगे तो परमानेंट एड्रेस जो होगा आप वहाँ यहाँ पर भर देंगे। उसका पत्राचार का जो पता होगा ये, ये आप यहाँ पे भर देंगे। अगर दोनों सेम है तो यहाँ पर लिखने के बाद यहाँ पर डू भी लिख सकते हैं आप। आगे बात करेंगे तो नीचे दिया हुआ है मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर यहाँ पे भरेंगे, ईमेल आईडी यहाँ पे भरेंगे। मोबाइल और ईमेल आईडी होना अनिवार्य है आपको फॉर्म भरने के लिए। आगे देख बात करेंगे तो यहाँ पर डिजिटली साइन बाय डीपीओ कह रहा है, तो ये सब आप नहीं भरेंगे क्योंकि ये आपको फिजिकली रूप से ये फॉर्म आपको डीपीओ ऑफिस, डीओ ऑफिस कहीं पे जमा नहीं करना है, ना ही आपको बिहार बोर्ड में भेजना है। ये केवल और केवल आप ऑनलाइन फॉर्म करेंगे उसके लिए आपको भर के साइबर वाले को देना है, ताकि आप इसमें से देख के आ, सही सही स्पेलिंग लिख करके सही सही डिटेल आपको भर के दे दिया जा सके। उसके बाद हम बात करेंगे एक चीज़ और कि इसका जो ये तो अभी मैंने केवल बताया है, इस फॉर्म को कैसे भरा जाएगा इसके बारे में भी इस चैनल पे वीडियो ज़रूर आएगी, इसलिए आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।